Hello guys, welcome to GovtJobKaro. For latest updates of government jobs, don't forget to subscribe to our channel. So आज हम लोग बात करेंगे कि पंजाब के फाइनेंस मिनिस्टर जो कि है Manpreet singh badal, उन्होंने काफ़ी अनाउंसमेंट्स की थी जब वो बजट रिप्रेजेंट कर रहे थे पंजाब का, मींस Punjab Budget 2021 और 2022 को वो रिप्रेजेंट कर रहे थे लेजिस्लेटिव असेंबली में ऑन मार्च 8, 2021 में। तो उस दौरान उन्होंने काफ़ी अनाउंसमेंट्स की हैं और काफ़ी प्लान्स भी डिस्कस किए। तो उसके रिगार्डिंग उन्होंने सोसाइटी को भी लेके काफ़ी वेलफेयर के बारे में schemes डिस्कस की थी। तो उन्होंने बताया कि इस बार जो schemes हैं जैसे कि सोशो इकोनॉमिक, एजुकेशनल या फिर किसी भी तरह की डेवलपमेंट्स जो है करी जा रही हैं, उन schemes के लिए जो एलोकेशंस की जाएगी बजट से वो होगी रुपीज़ 1372 करोड़ की। और जो लास्ट ईयर की जो एलोकेशन की गई थी इन schemes के लिए वो थी 901 करोड़ की। मीन्स इस साल की जो एलोकेशन की जा रही है वो 52% ज़्यादा है लास्ट ईयर की एलोकेशन से। और इसी के साथ उन्होंने बताया कि रुपीज़ 60 करोड़ की जो एलोकेशन है वो की जाएगी प्री मैट्रिक्स के लिए, ताकि सारे बच्चों को एजुकेशन जो है वो प्रोवाइड हो सके। और इसी के साथ उन्होंने बताया कि रुपीज़ सेवेंटी सेवन हंड्रेड फिफ्टी करोड़ की जो इन्वेस्टमेंट मीन्स जो एलोकेशन की जा रही है वो की जा रही है Post Matric Scholarship Schemes के लिए, ताकि और ये जो स्कीम है सिर्फ और सिर्फ शेड्यूल कास्ट चिल्ड्रंस के लिए है, ताकि जो उनके सोसाइटी में क्या हो, इम्प्रूवमेंट हो सके और वो ग्रो कर सके। तो ये थी इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग गवर्नमेंट जॉब्स। अगर आपको ऐसी ही अपडेट्स चाहिए गवर्नमेंट जॉब्स के बारे में अपने फ़ोन पे, तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन करें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपके क्या व्यूज़ हैं इस बजट को लेके। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you.